स्वागत है दोस्तों आपका हमारा YouTube channel LevelUp Government Job Preparation में। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है that is weekly current affair, जो कि हम 10 से लेके 16 मई तक के डिस्कस करेंगे। दोस्तों वीडियो में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं वो लिए गए हैं इस हफ्ते के। तो चलो बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है which state launch the Pravasi Rahat Mitra app to aid migrant citizens. तो प्रवासी नागरिक की सहायता के लिए किस राज्य ने प्रवासी राहत मित्र ऐप लॉन्च किया? तो आपके जो ऑप्शन हैं that is A Telangana, B Uttar Pradesh, C Bihar और डी महाराष्ट्र। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा that is option number B, Uttar Pradesh ने दोस्तों अभी जो है प्रवासी राहत मित्रा ऐप जो है अपने माइग्रेंट सिटीजन्स के लिए लॉन्च की है। तो अभी बात यहाँ पे करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश की, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश के सीएम मुख्यमंत्री का जो नाम है दैट इज योगी आदित्यनाथ, वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। गवर्नर की अगर बात की जाए तो आनंदीबेन पटेल वहाँ के राज्यपाल हैं। स्टेट एनिमल राज्य पशु जो हैं दैट इज स्वैम्प डियर, दलदल हिरन जिसको बोला जाता है दोस्तों। उसके बाद स्टेट बर्ड की बात की जाए तो वो है सारस क्रेन, राइट। उसके बाद स्टेट फ्लावर जो आता है वो आता है ब्रह्म कमल। और जो हमारे कैपिटल है वहाँ की वो है राजधानी जिसको बोला जाता है दैट इज़ लखनऊ। और ये गठन कब हुआ था स्टेट का, वो हुआ था 24 जनवरी 1950, राइट। 24 जनवरी 1950 को स्टेट की फॉर्मेशन हुई थी। कुल डिस्ट्रिक्ट्स की बात की जाए, कुल जिलों की बात की जाए तो 75 कुल जिले हैं और मैक्सिमम नंबर ऑफ लोक्स लोकसभा जो सीट है वो 80 हैं और राज्यसभा की कितनी है, 31 सीट्स हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे यूपी के रिलेटेड, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Council of Medical Research has partnered with Dash for delivery of its coronavirus COVID-19 testing kits. तो Indian Council of Medical Research ने अपने कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन परीक्षण किटों की डिलीवरी के लिए डैश के साथ भागीदारी की है। तो आपको बताना है किसके साथ भागीदारी की है। तो आपके ऑप्शंस हैं A Flipkart, B Zomato, C India Post और डी स्नैपडील। तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा आपका option number C, Indian Post के साथ जो है अभी recently Indian Council of Medical Science ने पार्टनरशिप की है कोरोना वायरस के कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग किट्स की डिलीवरी के लिए, राइट। तो अभी बात करते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या हैं इसमें। देखो सबसे पहले तो जो अगर मैं बात करूं तो पोस्टल सिस्टम जो था उसकी सर्विसेज की जो फाउंडेशन थी 1854 में लॉर्ड डलहौजी के द्वारा की गई थी, ठीक है। उसके बाद अगर इसके हेडक्वार्टर की बात की जाए इंडियन पोस्ट के, तो वो हेडक्वार्टर है मुख्यालय जो इसका न्यू दिल्ली में है, डाक भवन संसद मार्ग में। उसके बाद मिनिस्ट्री जो रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए वो है Ravishankar Prasad, cabinet ministry for communication, ठीक है, कैबिनेट मिनिस्टर मंत्री, संचार मंत्री, राइट। तो वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। ये है हमारा इंडियन पोस्ट के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। Which of the following has recently approved a loan of 500 million dollar to support India's COVID-19 operations? तो निम्नलिखित में से किसने हाल ही में भारत के कोविड नाइन्टीन परिचालन का सम-, समर्थन करने के लिए 500 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो आपके ऑप्शंस हैं New development bank, B है Asian infrastructure investment bank, C reserve bank of India और डी है वर्ल्ड बैंक। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों that is option number B, Asian infrastructure investment bank ने अभी 500 मिलियन डॉलर का जो सपोर्ट है वो अभी अप्रूव किया है भारत के लिए, राइट। बढ़ते हैं इसके क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो देख लेते हैं। देखो अगर बात की जाए ए आई आई बी की तो वो हेडक्वार्टर कहाँ पे, बीजिंग में उसका हेडक्वार्टर है। मेंबरशिप की अगर बात की जाए तो कुल सदस्य जो है 78 हैं। ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। प्रेसिडेंट अध्यक्ष की बात की जाए तो जिन लिकुन उसके प्रेसिडेंट है। फॉर्मेशन गठन कब हुआ था? 16 जनवरी 2016, राइट, 16 जनवरी 2016 में गठन हुआ था, राइट। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, who has been appointed as the MD of Jammu and Kashmir bank. तो एमडी के रूप में जम्मू एंड कश्मीर बैंक में किसे नियुक्त किया गया है आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं A R K Chibber, B Zubair Iqbal, C Parvez Ahmad, D Rajneesh Kumar. तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जुबैर इकबाल को अभी एमडी के रूप में जम्मू एंड कश्मीर बैंक में अपॉइंट किया गया है। उसके बाद आर के चिब्बड़ का जो टर्म है वो भी एक्सटेंड किया गया है 3 साल का, वो अभी चेयरमैन है जम्मू एंड कश्मीर बैंक के, राइट। चलो अब इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। फाउंडेंट की बात की जाए तो जम्मू एंड कश्मीर बैंक की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी 1 अक्टूबर 1938 में। आपको याद रखना है, बैंकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुख्यालय श्रीनगर में है, जम्मू एंड कश्मीर में। और चेयरमैन जो इस टाइम पे हुए हैं आर के चिब्बड़, राइट। तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और इसकी टैगलाइन क्या है दोस्तों? सर्विंग टू एम्पावर इसकी टैगलाइन है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sohrai Khovar painting which was got GI tag is from which state. तो सोहराई खोबर जो पेंटिंग है जिसे अभी जीआई टैग दिया गया है दोस्तों, वो किस राज्य से आपको बताना है। तो आपके ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, दूसरा ऑप्शन है झारखंड, तीसरा मध्य प्रदेश और लास्ट ऑप्शन तमिलनाडु। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों वो है झारखंड। झारखंड से बिलोंग करती है सोहराई कोवर पेंटिंग। एक्चुअली ये होता क्या है, जब भी फेस्टिवल्स मनाई जाती हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे क्या होता है कि ये एक मतलब रीति होती है, रिवाज होता है कि वो अपने मड मड के घरों पे जो है पेंटिंग की जाती है, वहाँ पे अलग अलग चित्र जो है वो बनाए जाते हैं झारखंड में, राइट। चलो इसके बारे में जान लेते हैं दोस्तों। अगर मैं बात करूं झारखंड की, तो झारखंड स्टेट की जो फॉर्मेशन हुई थी 15 नवंबर 2000 में हुई थी। राज्य का गठन, कैपिटल राजधानी रांची है। लार्जेस्ट सिटी जो है वहाँ की वो है जमशेदपुर। और मुख्यमंत्री की बात की जाए तो हेमंत सोरेन वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल जो है द्रौपदी मुर्मू वहाँ की राज्यपाल है। और स्टेट एनिमल जो है दैट इज़ एशियन एलिफेंट। राज्य पशु कौन सा है? एशियन एलिफेंट। स्टेट बर्ड की बात की जाए तो एशियन कोयल वहाँ की जो है राज्य पक्षी है। स्टेट फ्लावर जो है वो है पलाश, राइट। और जो स्टेट ट्री की बात की जाए तो वो है साल, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो हमने दोस्तों अभी डिस्कस किए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Telia Rumal which was GI tag recently is from which state. तो तेलिया रुमाल जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है दोस्तों वह किस रा-, किस राज्य से है? तो आपके ऑप्शंस हैं ए उत्तर प्रदेश, बी है दोस्तों तेलंगाना, सी मध्य प्रदेश और डी तमिलनाडु। तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो क्या है, that is option number B Telangana. ठीक है, तो तेलिया रुमाल जो है जिसको अभी जीआई टैग दिया गया है वो तेलंगाना से है, राइट। अभी बात करते हैं दोस्तों तेलंगाना के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो कैपिटल की बात कर लेते हैं, राजधानी है हैदराबाद। गठन हुआ था 2 जून 2014 को। टोटल डिस्ट्रिक्ट्स जो है 31 है। उसके बाद स्टेट एनिमल जो है उसको बोला जाता है चीता, और उसके बाद स्टेट बर्ड जो है दोस्तों इंडियन रोलर है, भारतीय रोलर जिसको बोला जाता है, और स्टेट फ्लावर है रनावरा। ठीक है, रनावरा जो है इसका स्टेट फ्लावर है, राइट। उसके बाद सीएम है यहाँ के, उनका नाम है दैट इज़ के चंद्रशेखर राव, और गवर्नर जो है तेलंगाना के उनका नाम है तमिलिसाई सौंदरराजन। ठीक है, तमिलिसाई सौंदरराजन जो है वहाँ के क्या है, गवर्नर हैं, राइट। तो ये था दोस्तों स्टैटिक पॉइंट तेलंगाना के बारे में। अभी नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who has been appointed as the new chairman of CBSE? तो सीबीएसई के नए अध्यक्ष, अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपके ऑप्शंस हैं A Manoj Ahuja, B Prakash Jindal, C Sarnath Sabharwal, D Prateek Mehra. तो इसकी जो सही आंसर है that is option number A, Manoj Ahuja ji को अभी न्यू चेयरमैन जो बनाया गया है सीबीएसई का बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 8 की। Who represented India in Shanghai Cooperation Organisation? तो शंघाई सहयोग संगठन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो आपको बताना है, आपके ऑप्शंस हैं A Rajnath Singh, B Piyush Goyal, C Prakash Javadekar और डी एस जय जयशंकर। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों डी ऑप्शन, एस जयशंकर जी ने अभी जो है अभी जो मीटिंग करवाई गई थी मई में, राइट, जिसमें जो है मतलब एस जयशंकर जी ने भारत का जो है प्रतिनिधित्व किया है, तो आपको ये याद रखना है, राइट। शंघाई कॉर्पोरेशन की अगर बात कर लें तो ये दोस्तों एक इंटरनेशनल अलायंस है जिसमें कुल 8 मेंबर हैं और इसमें 3 जो है ऑब्जर्वर्स भी हैं यूरोशिया से। इसकी अगर स्थापना की बात की जाए इसका तो 26 अप्रैल 1996 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है वो है बीजिंग चाइना में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, India was ranked at which position on the global energy transition index? तो ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2020 पर भारत को किस स्थान पर रखा गया है? तो आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं A sixty two, B eighty fourth, C seventy seven और डी सेवेंटी फोर्थ। तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है आपका option number D, seventy fourth position पे भारत को इस, इस बार 2020 में रखा गया। अगर 2019 का पूछा जाए तो 2019 में जो था वो सेवेंटी सिक्स्थ रैंक था, राइट। अगर इंपॉर्टेंट बात की जाए तो दोस्तों ये जो एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स है इस बार वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा दिया गया। स्वीडन ने इस पर टॉप किया है और उसके बाद स्विट्जरलैंड और फिनलैंड जो है वो सेकंड और थर्ड रैंक पे हैं रिस्पेक्टिवली, राइट। फाउंडर और चेयरमैन अगर मैं बात करूँ वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तो वो है क्लॉस श्वाब, राइट, आपको याद रखना है। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो अगर हेडक्वार्टर की बात की जाए तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Which state government is to launch Rajiv Gandhi Kisan Nyay Yojana? तो राजीव गांधी किसान न्याय योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो आपको बताना है, आपके ऑप्शंस हैं A Punjab, B Chhattisgarh, C Rajasthan और डी गुजरात। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट ने अभी राजीव गांधी किसान नव्य योजना जो है वो स्टार्ट की है, राइट। तो बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। तो सबसे पहले कैपिटल देख लेते हैं छत्तीसगढ़ की। तो राजधानी है रायपुर। चीफ मिनिस्टर और मुख्यमंत्री जो है वो है हमारे भूपेश बघेल, आपको याद रखना है। गवर्नर राज्यपाल जो है दैट इज अनुसुईया, अनुसुईया उइके जो है वहाँ की गवर्नर है। डेट ऑफ फॉर्मेशन की बात की जाए कि गठित कब हुआ था, तो 1 नवंबर 2000 में ये गठित हुआ है, तो आपको याद रखना है। स्टेट एनिमल जो है that is wild water buffalo जो है वहाँ का स्टेट एनिमल है। स्टेट वर्ड की बात की जाए तो हिल मैना जो है वहाँ की स्टेट वर्ड है। स्टेट ट्री दोस्तों साल वहाँ का स्टेट ट्री है और इसको जो है छत्तीसगढ़ को इंडियाज राइस बोल ऑफ के नाम से भी जाना जाता है, आपको याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की। The W H O and United Nation Postal Agency released a commemorative stand, uh, stamp on May 9th to mark the 40th anniversary of the eradication of which disease? तो डब्ल्यू एच ओ और यूनाइटेड नेशन पोस्टल एजेंसी ने 9 मई को किस बीमारी के उन्मूलन की 40वीं वर्षगांठ के अवसर पर एक स्मारक डाक टिकट जारी किया? तो आपके ऑप्शंस हैं A measles, B polio, C big foot और डी स्मॉल पॉक्स। तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है option number D small pox, इसका राइट आंसर है, राइट। अभी बात कर लेते हैं स्मॉल पॉक्स के बारे में। तो स्मॉल पॉक्स की जो फर्स्ट वैक्सीन की अगर बात की जाए तो 1796 में उसकी खोज की गई थी। एडवर्ड जेनर थे जिन्होंने फर्स्ट जो है वैक्सीन उसको डेवलप किया था। अभी किस कारण जो है स्मॉल पॉक्स होता है, उसका मेन पॉजिटिव एजेंट, एजेंट क्या है जिसको चेचक बोलते हैं, वो है वायरोला वायरस, राइट। वायरोला वायरस के कारण स्मॉल पॉक्स होता है। W H O small pox eradication campaign जो चलाया गया था वो 1967 में चलाया गया था, राइट। इंपॉर्टेंट है पॉइंट, याद रखना है। उसके बाद मई 1980 में थर्टी थर्ड वर्ल्ड हेल्थ असेंबली के दौरान ये ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया गया था कि वर्ल्ड और जितने भी पीपल हैं वो अभी फ्रीडम, उनको वो फ्रीडम जीत चुके हैं स्मॉल पॉक्स से, राइट। ये आपको याद रखना है। अभी वर्ल्ड अगर हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन अभी यूनाइटेड नेशन जो पोस्टल एजेंसी ने अभी रिलीज़ की है कमोमेरेटिव पोस्टल स्टैम्प, वो 9 मई को की थी और ये इसकी फोर्टियथ एनिवर्सरी थी of the eradication of small pox, ठीक है। 40वीं वर्षगांठ मनाई गई थी दोस्तों, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। RCI has developed an automated UVC currency sanitising device called. तो आरसीआई ने एक सब स्वचालित यूबीसी मुद्रा सैनिटाइजिंग उपकरण विकसित किया है जिसे कहा जाता है, तो आपको उसके नाम बताना उसको क्या कहा जाता है। आपके ऑप्शंस हैं ए प्रज्ञाम, बी ध्रुव, सी कवच और डी नोट्स क्लीन।
तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों that is option number D notes clean. तो आरसीआई की अगर फुल फॉर्म आपसे पूछ ली जाए तो आरसीआई की फुल फॉर्म होती है रिसर्च सेंटर इमारत, ये आपको याद रखना है, राइट। अभी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ministry of tourism organise the seventeenth session of the Dekho Apna Desh seminar on title. तो पर्यटन मंत्रालय ने देखो अपने देश वेबिनार का सतारवां सत्र जो है शीर्षित पर आयोजित किया है। तो आपको बताना है कि उसका टाइटल क्या था, राइट। एक आपके ऑप्शंस हैं Goa crucible of culture, B है Punjab beyond the brochure, C Bengal by the Himalayas और डी एक्सप्लोरिंग रिवर नाइल। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों that is option number D exploring river Nile जो है इसका सही उत्तर है। तो अगर दोस्तों रिवर नीला की बात की जाए तो इसको भारतपुझा भी बोला जाता है, राइट। और ये कौन सी स्टेट में बहता है? ये बहता है हमारी केरला स्टे-, केरला स्टेट पे, और ये सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर है केरला स्टेट का आफ्टर पेरियार रिवर, राइट। इसको आपको याद रखना है। अभी बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Railway has announced plans to operate dash trains to help the migrant workers, pilgrim, tourist, students and other people who are stranded at different places due to lockdown. तो कौन सी ट्रेन्स जो है आपको बताना है इंडियन रेलवे के द्वारा अनाउंस की गई हैं, राइट। तो भारतीय रेलवे ने प्रवासी कामगारों, तीर्थ यात्रियों, पर्यटकों, छात्रों और अन्य लोगों की मदद के लिए डैश गाड़ियों को संचालित करने की योजना की घोषणा की है जो तालाबंदी के कारण विभिन्न स्थानों पर फंसे हुए हैं। तो कौन सी ट्रेनें हैं, आपके ऑप्शंस हैं समतुक स्पेशल, बी है श्रमिक स्पेशल, सी आरोग्य स्पेशल और डी दुरंतो स्पेशल। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों that is option number B Shramik special trains जो है वो भारत के द्वारा अभी इंडियन रेलवे के द्वारा जो है अनाउंस किया गया है कि वो अभी इसको स्टार्ट करेंगे। तो अभी ये स्टार्ट हो चुकी है, राइट। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Defence minister Rajnath Singh commissioned India coast guard ships Sachet and two interceptor boats IBS C450 and C451 in dash through video conferencing from Delhi. तो कहाँ से उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, कहाँ पे उन्होंने ये की है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए आपको बताना है। तो राज्य मंत्री राजनाथ सिंह ने दिल्ली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारत तट रक्षक जहाज टिप और दो इंटरसेप्टर बोट जिसको सी फोर फाइव ज़ीरो और सी फोर फाइव वन को डैश के कमीशन किया है। तो कहाँ से कहाँ पे कमीशन किया, तो आपके ऑप्शन है एक गोवा, बी मुंबई, सी कोलकाता और डी चेन्नई। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर ए गोवा में अभी जो है डिफेंस मिनिस्ट्री जो राजनाथ सिंह है उन्होंने जो है कुछ बोट्स जो है वो कमीशन किए हैं। तो बोट्स के नाम आपको याद रखने हैं, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who among the following is appointed as the new Director General of Archaeological Survey of India? तो निम्नलिखित में से किसे भारतीय पुरुष, अ, पुस्तक सर, सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो आपको बताना है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। तो आपके ऑप्शन है Gautam Sen Gupta, B V Vidyavati, C Usha Sharma और डी राकेश तिवारी। तो इसका सही आंसर है that is option number B, V Vidyavati ji को अभी रिसेंटली जो किया गया है न्यू डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के करंट अफेयर जो कि हमने weekly current affair डिस्कस किए हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you friends and have a nice day.